नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाएंगे मछली का डीम के पकौड़े मसूर के दाल के साथ। इस तरीके से बनाने का ख़ास बात यह है कि पकौड़े तो टेस्टी और क्रिस्पी तो बनेंगे ही, साथ में मछली का डीम का फटकर हाथों का जलने का डर भी नहीं रहता है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मछली का डीम को साफ पानी से धोकर मैंने एक बाउल में रख लिया है और वज़न में जितना डीम है उसका आधा अमाउंट में मसूर का दाल पानी में भिगोकर लगभग आधा घंटा पहले मैंने रख लिया है।
दाल फूल जाए।
तो उसे छाँक लीजिए और मिर्च और लहसुन देकर उसका पेस्ट बना लीजिए। दाल में ऑलरेडी पानी है, इसलिए कोशिश करिएगा कम से कम पानी देकर पेस्ट बनाने का। अब चलिए पकौड़े का मिक्सचर रेडी कर लेते हैं। एक में दे दीजिए अपने स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा हल्दी, मसूर का दाल का जो पेस्ट बना रखा था उसे भी दे दीजिए और दे दीजिए बारीक कटी हुई थोड़ा प्याज। और अगर आप तीखा खाना पसंद करते हो तो ऊपर से बारीक कटी हुई थोड़ी हरी मिर्च भी ऐड कर दीजिए। अब सारे इंग्रेडिएंट को हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हाथों से अच्छे से मसल कर मिक्स करिएगा ताकि एक पूरा मिक्सचर में इवनली स्प्रेड हो जाए और मिक्स हो जाए। आप चाहे तो कश्मीरी मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि फ्राई करने के बाद डार्क कलर वैसे ही आ जाती है। फ्रेंड्स, ये पकौड़े खाने में वाकई में बहुत ही टेस्टी होती है। एक बार इस तरीके से बनाइएगा ज़रूर। पकौड़े का मिक्सचर अब फ्राई करने के लिए तैयार है। तेल पूरा गर्म हो जाए तो एक एक करके छोटा छोटा पकौड़े तेल में फ्राई कीजिए। अब फ्लेम को मीडियम कर दीजिए। पकौड़े थोड़ा लाल हो जाए तो पलट दीजिए और पूरा लाल हो जाए तो उसे निकाल लीजिए। अब बारी आती है सर्व करने की। पकौड़े बनाइए, खुद भी खाइए और सबको खिलाइए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आता हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल में अगर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और ख़ुद भी बनाइए और उसके बाद कमेंट सेक्शन में लिखिए कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा। बाय, फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे।